भारत और मालदीव का जो विवाद चल रहा है, इसमें नुकसान सिर्फ और सिर्फ मालदीव का है। भारत को, भारत के लिए पाने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन खोने के लिए कुछ भी नहीं है। जी हाँ, आपने देखा कि जब से pm modi ने लक्षद्वीप की तस्वीरें पोस्ट की और भारत के लोगों को ये कहा कि वो लक्षद्वीप देखने आए, देखिए कि लक्ष-, लक्षद्वीप कितना खूबसूरत है, यही बात मालदीव में मंत्रियों को नागवार गुजरी और उन्होंने सीधे टिप्पणी pm modi पर कर दी। और वो यहाँ पर नहीं रुके, उन्होंने लक्षद्वीप में कहा कि क्या सुविधाएं हैं, मालदीव उससे बेहतर है, वो तुलना करने लग गए। और जब ये तुलना हुई तो ये बिल्कुल भी मालदीव के मंत्रियों को राज नहीं आया। और उसके बाद क्या हुआ, मालदीव की सरकार में तीन मंत्री थे जिन्होंने आपत्तिजनक टिप्पणी की थी, उनको बर्खास्त किया गया। और तो और मालदीव के राष्ट्रपति मुइज्जू ने माफी मांगी। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि मैं दोनों हाथ जोड़कर माफी मांगता हूं। लेकिन ये जो विवाद है, क्योंकि आपने देखा है कि मालदीव में भारत से बहुत सारे पर्यटक जाते हैं, पर मालदीव ने ये सब जो किया है, कई बार आप तैश में आकर कोई चीजें करते हैं ना तो नुकसान आपको उठाना पड़ता है। यही इस वक्त मालदीव के साथ हो रहा है, क्योंकि pm modi की छवि ग्लोबल लीडर के तौर पर है और पूरी दुनिया उनका लोहा मानती है। ऐसे में जब pm modi ने लक्षद्वीप की तस्वीरें साझा की और कुछ लोगों ने लिखा कि ये मालदीव से बेहतर है, तो ये पसंद नहीं आया वहां के मंत्रियों को। अब आप ये समझिए कि मालदीव में जो उनका अर्थव्यवस्था का सारा जोर है वो पर्यटन पर है, यानी कि उनकी अर्थव्यवस्था पर्यटन से भी चलती है और हर छठा व्यक्ति मालदीव में भारतीय है। तो मालदीव को तो नुकसान है ना, क्योंकि कई सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने मालदीव की अपनी यात्राएं रद्द कर दी हैं, वो मालदीव नहीं जा रहे हैं, वो लक्षद्वीप जा रहे हैं। हालांकि लक्षद्वीप में फाइव स्टार सुविधाएं मौजूद नहीं है, उसमें थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन फिर भी वहां पर अब लोगों का रुख हो रहा है। ऐसे में आपने देखा होगा कि कई सारी ऐसी कंपनीज हैं जिन्होंने मालदीव की बुकिंग्स कैंसिल कर दी हैं, तो इसमें नुकसान सिर्फ मालदीव को हो रहा है। अब आप ये समझिए कि भारत सबसे बड़ा साझेदार है मालदीव का, क्योंकि जब कोविड के समय में भारत ने सबसे पहले वै-, वैक्सीन मालदीव को दी थी। अभी भी भारतीय सेना मालदीव में तैनात है, यानी कि जब एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड पे जाना होता है, मरीजों की यहाँ पर रक्षा करनी होती है, मरीजों को सुविधाएं देनी होती है, तो उसमें हमारी आर्मी मालदीव की मदद करती है। आपको यह भी याद होगा कि किस तरीके से मालदीव के साथ हर संकट के समय हम कंधे से कंधा मिलाकर के खड़े हुए हैं। जब सुनामी आई थी तो भी भारत ने मदद की थी। तो ऐसे में मालदीव को मालूम है, वहां की इस वक्त मुइज्जू सरकार को मालूम है कि भारत से दुश्मनी मोल लेना या फिर भारत के खिलाफ कुछ भी बोलना, या फिर कई बार ऐसा होता है ना, आप बिना सोचे समझे कुछ भी बोलते हैं, वो गलत होता है और वो आपको, आपके ऊपर हावी हो जाता है। और यही इस वक्त मालदीव के साथ हो रहा है। अच्छा, मालदीव की रुचि ज्यादा चीन के साथ है। चीन की यात्रा पर मुइज्जू गए, लेकिन भारत से दुश्मनी भी मोल लेना मालदीव नहीं चाहता है। और क्या पता वहां पर तो सरकार गिरने के आसार हो गए हैं। विपक्ष ने, वहां के विपक्ष ने pm modi का समर्थन किया है, भारत की तारीफ की है और ऐसे कहा कि ऐसे बचकाने बयान नहीं देना चाहिए। और जब भारत ने इस पर आपत्ति दर्ज की, pm modi को लेकर के जो टिप्पणी की गई, उसके बाद तीन मंत्रियों को बर्खास्त तो कर दिया गया, लेकिन फिर भी विवाद थमा नहीं है। इतने में बात वहां पर बन नहीं पाई है, ये विवाद अभी भी है। ऐसे में वहां पर सरकार गिरने की नौबत आ गई है। और तो और भारत विरोधी ऐसे बयान देना मालदीव को हर तरह से महंगा पड़ता हुआ नजर आ रहा है।